चिकेन और अंडे की तो आपने ढेर सारी रेसिपीज हज़ारों बार बनाई होगी और अनेकों बार खाई होगी। तो चलिए आज मैं आपके लिए super tasty potato chicken curry, super delicious potato egg curry की रेसिपी लेकर आई हूँ, जो आप सभी को बहुत पसंद आएगा। potato chicken curry बनाने के लिए सबसे पहले एक कढ़ाई में ले लेंगे तीन से चार बड़ा चम्मच तेल और तेल को अच्छे से गर्म होने देंगे। तेल गर्म होने पर इसमें डाल देंगे इस तरीके से मोटे मोटे टुकड़ों में कटे हुए आलू। तो मैंने यहाँ पे तीन आलूओं को छील करके अच्छे से धो लिया है और एक आलू में बीच से कट कर लिया है। आलूओं को मैंने पहले अच्छे से पोंछ लिया है ताकि आलू बिल्कुल ड्राई हो जाए। अब हम इनको हाई फ्लेम पर एक तरफ़ से तब तक फ्राई करेंगे जब तक कि नीचे से आलू बढ़िया से क्रिस्प ना हो जाए और इनका कलर बढ़िया से गोल्डन ब्राउन ना हो जाए। तो देखिए फ्रेंड्स, एक तरफ़ से हमारे आलू बहुत ही अच्छे से फ्राई हो गए हैं। तो अब हम क्या करेंगे, ऐसे एक एक करके सभी आलूओं को दूसरी तरफ़ पलट लेंगे और दूसरी तरफ़ से भी बढ़िया से फ्राई कर लेंगे। तो लीजिए फ्रेंड्स, दोनों तरफ़ से हमारे आलू बहुत ही अच्छे से क्रिस्प हो गए हैं, ये देखिए, और कलर देखिए कितना प्यारा आया है। तो बस चलिए अब हम इनको निकाल लेते हैं। तो ऐसे साइड में लाकर कुछ सेकंड तक रुकेंगे ताकि जो भी आलूओं में एक्स्ट्रा तेल आया हो वो निकल करके कढ़ाई में ही रह जाए। अब इसी बचे हुए तेल में डाल देंगे आधा चम्मच जीरा। जीरा जैसे ही हल्का सा फ्राई हो जाएगा इसमें डाल देंगे तीन मीडियम साइज़ का स्लाइस किया हुआ प्याज। गैस का फ्लेम मीडियम टू हाई रखेंगे। मीडियम टू हाई फ्लेम पर प्याज को तब तक फ्राई करेंगे जब तक कि प्याज का कलर चेंज ना हो जाए। तो जब तक प्याज फ्राई हो रहा है तब तक चलिए हम मसाला रेडी कर लेते हैं। तो इसके लिए एक मिक्सर जार में डालेंगे पंद्रह से बीस छिली हुई लहसुन की कलियाँ, दो हरी मिर्च, एक चम्मच धनिया, एक चम्मच जीरा, दस से बारह काली मिर्च के दाने, एक इंच दालचीनी का टुकड़ा, तीन छोटी इलायची या हरी इलायची, तीन लौंग, आधा इंच अदरक का टुकड़ा, एक मीडियम साइज़ का टमाटर रफली चॉप किया हुआ, थोड़ा सा पानी डालकर मसालों को पीस लेंगे। तो लीजिए फ्रेंड्स, मसाले पीस चुके हैं और हमारा एकदम स्मूथ पेस्ट तैयार है। तो चलिए अभी इनको साइड में रखेंगे। इधर प्याज भी देखिए बहुत ही अच्छे से फ्राई हो गया है। आप देख सकते हैं इनका कलर पूरी तरह से गोल्डन ब्राउन हो गया है। अब हम इसमें डाल देंगे चिकेन। मैंने यहाँ पे साढ़े सात सौ ग्राम चिकेन लिया है। चिकेन को मैंने अच्छे से क्लीन एंड वॉश कर लिया है। अब हम चिकेन को मीडियम टू हाई फ्लेम पर तीन से चार मिनट तक फ्राई कर लेंगे। तो तीन से चार मिनट हो गए मुझे चिकेन को फ्राई करते हुए और आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, चिकेन बहुत ही अच्छे से फ्राई हो गए हैं। इन पर देखिए हल्का हल्का गोल्डन लेयर भी आ गया है। देखिए, तो ऐसे चिकेन को फ्राई कर लेने से ना चिकेन में जो थोड़ा बहुत स्मेल होता है वो पूरी तरह से खत्म हो जाता है, जिससे कि हमारा चिकेन बहुत डिलीशियस बनकर तैयार होता है। अब हम इसमें डाल देंगे पीसे हुए मसाले जो हम लोग पीस करके रखे थे। जार में थोड़ा सा पानी डालकर क्लीन करते हुए इसी में ऐड कर लेंगे। साथ ही में डाल देंगे आधा चम्मच हल्दी पाउडर और एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। ये तीखा कम होता है और इसे कलर बहुत अच्छा आता है। स्वाद अनुसार नमक डाल देंगे। अब इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। गैस का फ्लेम इस टाइम मीडियम रखेंगे। मीडियम फ्लेम पर मसालों को ढक करके पाँच से सात मिनट तक भूनेंगे। तो पाँच से सात मिनट हो गए मुझे मसालों को भूनते हुए मीडियम फ्लेम पर। बीच बीच में मैं चलाते भी रह रही थी ताकि ये चारों तरफ़ अच्छे से कुक हो। और आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, इनमें से तेल सेपरेट हो रहे हैं, इसका मतलब मसाले खूब अच्छे से कुक हो गए हैं। अब हम इसमें डाल देंगे फ्राई किए हुए आलू, अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब हम इनको ढक करके चार से पाँच मिनट तक मीडियम फ्लेम पर पकाएँगे। ऐसा करने से मसालों का फ्लेवर आलूओं के अंदर बहुत ही अच्छे से चला जाता है, जिससे कि बहुत ही ज़्यादा डिलीशियस बनकर तैयार होता है हमारा potato chicken curry.
तो चार से पाँच मिनट हो गए मुझे इनको मीडियम फ्लेम पर पकाते हुए और आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, ये सारी चीज़ें बहुत ही अच्छे से भुन गए हैं। देख रहे हैं ना, कलर देखिए कितना प्यारा आया है और मसाले देखिए कितने बढ़िया से कुक हो गए हैं। इनमें से बहुत अच्छी खुशबू आने लगी है। तो बस अब हम इसमें डाल देंगे ग्रेवी के लिए पानी। मैंने यहाँ पे एक कप पानी का इस्तेमाल किया है, लेकिन आप अपने हिसाब से इसमें पानी डाल सकते हैं जितना आपको ग्रेवी रखना हो, कम या ज़्यादा। अच्छे से मिला लेंगे। अब हम गैस का फ्लेम हाई करके ग्रेवी में उबाल आने तक वेट करेंगे। ग्रेवी में उबाल आते ही एक बार इनको अच्छे से ऐसे चला लेंगे, मिक्स कर लेंगे। अब हम गैस का फ्लेम इस टाइम लो टू मीडियम रखेंगे। लो टू मीडियम फ्लेम पर इनको ढक करके पंद्रह से सत्रह मिनट तक पकने देंगे। तो पंद्रह से सत्रह मिनट हो गए मुझे इनको लो टू मीडियम फ्लेम पर पकाते हुए। और ये देखिए फ्रेंड्स, हमारी super delicious potato chicken curry बन के रेडी है एकदम आसान तरीके से। अब मैं आपको आलूओं को तोड़ करके दिखा देती हूँ, आलू कितने अच्छे से कुक हो गए हैं। देखिए, देख रहे हैं ना, तो आलू हमारे खूब अच्छे से कुक हो गए हैं। अब हम गैस का फ्लेम बंद कर देंगे और इसमें डाल देंगे थोड़ा सा कटा हुआ हरा धनिया और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब हम इनको ढक करके दो से तीन मिनट ऐसे ही छोड़ देंगे ताकि हरा धनिया का फ्लेवर इसमें अच्छे से चला जाए। उसके बाद हम इसको सर्व करेंगे। तो लीजिए फ्रेंड्स, तैयार है हमारी super delicious potato chicken curry एकदम आसान तरीके से। आप इसे रोटी, पराठा या चावल के साथ खा सकते हैं, सबके साथ ये खाने में सुपर डिलीशियस लगता है। potato egg curry बनाने के लिए कढ़ाई में ले लेंगे दो से तीन बड़ा चम्मच तेल और तेल को अच्छे से गर्म होने देंगे। तेल गर्म होने पर इसमें डाल देंगे उबले हुए अंडे। मैंने अंडों को उबालने के बाद इनका छिलका हटा करके नाइफ के हेल्प से थोड़ी थोड़ी दूरी पर कट्स लगा लिया। ऐसा करने से अंडे जब हम ऐसे फ्राई करेंगे ना तो अंडे फ्राई करते समय फटेंगे नहीं। अब हम अंडों को ऐसे अलटते पलटते हुए बढ़िया से डीप फ्राई कर लेंगे। तो लीजिए फ्रेंड्स, अंडे हमारे बहुत अच्छे से फ्राई हो गए हैं, देखिए। तो चलिए अब हम इनको निकाल लेते हैं। मैंने यहाँ पे अंडों को डीप फ्राई किया है। आप चाहें तो अगर आपको डीप फ्राई ना पसंद हो तो अंडों को सेलो फ्राई भी कर सकते हैं। अब इसी तेल में डाल देंगे कटे हुए आलू। तो मैंने ऐसे आलूओं को मोटे मोटे टुकड़ों में कट कर लिया है। अब हम आलूओं को बढ़िया से डीप फ्राई कर लेंगे। तो लीजिए फ्रेंड्स, आलू भी हमारे बहुत ही अच्छे से फ्राई हो गए हैं। देखिए बहुत ही प्यारा कलर आया है इन पर। तो बस आलूओं को भी हमें इतना ही फ्राई करना है। तो चलिए अब हम इनको निकाल लेते हैं। आप चाहे तो आलूओं को छोटे छोटे टुकड़ों में कट करके ले सकते हैं। मैंने यहाँ पे तीन मीडियम साइज का आलूओं का इस्तेमाल किया है और ऐसे मोटे टुकड़ों में कट किया है।
अब इसी तेल में
डाल देंगे कुछ खड़े मसाले, एक टुकड़ा दालचीनी का, दो लौंग, दो छोटी इलायची और एक बड़ी इलायची। साथ ही में डाल देंगे आधा चम्मच जीरा। अब इन खड़े मसालों को कुछ सेकंड तक फ्राई होने देंगे। फिर इसमें डाल देंगे दो मीडियम साइज का बारीक कटा हुआ प्याज।
गैस
इसका फ्लेम इस टाइम मीडियम रखेंगे। मीडियम फ्लेम पर प्याज को तब तक फ्राई करेंगे जब तक कि प्याज का कलर चेंज ना हो जाए। तो लीजिए फ्रेंड्स, प्याज हमारा बहुत ही अच्छे से फ्राई हो गया है। देखिए इनका कलर चेंज हो गया है। तो बस प्याज को हमें इतना ही फ्राई करना है, इसे ज़्यादा डार्क नहीं करेंगे। अब हम इसमें डाल देंगे दो चम्मच कूटा हुआ अदरक लहसुन। तो आप चाहें तो इसके जगह पर अदरक लहसुन का पेस्ट भी इस्तेमाल कर सकते हैं, पर कूटा हुआ अदरक लहसुन इसमें ज़्यादा अच्छा लगता है। अब हम इनको दो मिनट तक भून लेंगे ताकि अदरक लहसुन का कच्चापन निकल जाए। तो लीजिए फ्रेंड्स, अदरक लहसुन का पेस्ट हमारा बहुत ही अच्छे से भुन गया है। अब हम इसमें डाल देंगे दो मीडियम साइज का बारीक कटा हुआ टमाटर। साथ ही में डाल देंगे ड्राई मसाले, आधा चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच जीरा पाउडर, आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर। लाल मिर्च आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल सकते हैं, जितना आपको तीखा पसंद हो, कम या ज़्यादा। और स्वाद अनुसार नमक। अब इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब हम गैस का फ्लेम इस टाइम लो टू मीडियम रखेंगे। लो टू मीडियम फ्लेम पर इनको ढक करके पाँच मिनट तक पकने देंगे। तो पाँच मिनट हो गए मुझे इनको पकाते हुए और आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, मसाले बहुत ही अच्छे से कुक हो गए हैं। अब हम इसमें डाल देंगे फ्राई किए हुए आलू, साथ ही में डाल देंगे दो से तीन बारीक कटी हुई हरी मिर्च। इसमें हरी मिर्च का टेस्ट बहुत अच्छा लगता है। अब हम आलूओं को मसालों के साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे और गैस का फ्लेम इस टाइम एकदम लो रखेंगे। लो फ्लेम पर इनको ढक करके 10 मिनट तक पकाएँगे। तो 10 मिनट हो गए मुझे आलू डालने के बाद इनको पकाते हुए और आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, आलू मज़े से कुक हो रहे हैं। तो आलूओं को पहले डालकर मसालों के साथ पकाने से आलू अच्छे से कुक होते हैं, क्योंकि आलू को पकने में ज़्यादा टाइम लगता है। अब हम इसमें डाल देंगे फ्राई किए हुए अंडे, आधा चम्मच गरम मसाला और चटपटा फ्लेवर के लिए आधा चम्मच आमचूर पाउडर। अगर आपके पास आमचूर पाउडर ना हो तो इसके जगह पर इमली का पल्प या फिर नींबू का रस भी डाल सकते हैं। अब इन सभी को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इनको लो फ्लेम पर ढक करके चार से पाँच मिनट तक पकाएँगे। तो चार से पाँच मिनट हो गए मुझे इनको लो फ्लेम पर पकाते हुए और आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, ये सारी चीज़ें बहुत ही अच्छे से भुन गए हैं। तो बस अब हम इसमें डाल देंगे ग्रेवी के लिए पानी। मैंने यहाँ पे डेढ़ कप पानी का इस्तेमाल किया है, आप अपने हिसाब से इसमें पानी डाल सकते हैं जितना आपको ग्रेवी रखना हो, कम या ज़्यादा। अच्छे से मिला लेंगे। गैस का फ्लेम हाई करके ग्रेवी में उबाल आने तक वेट करेंगे। ग्रेवी में उबाल आते ही इनको एक बार और अच्छे से ऐसे चला लेंगे, मिक्स कर लेंगे और अब हम गैस का फ्लेम इस टाइम एकदम लो रखेंगे। लो फ्लेम पर इनको ढक करके 15 से 20 मिनट तक पकाएँगे। तो 15 से 20 मिनट हो गए मुझे इनको लो फ्लेम पर पकाते हुए। और ये देखिए फ्रेंड्स, हमारी super delicious potato egg curry बन के रेडी है एकदम आसान तरीके से। और ये देखिए आलू देख रहे हैं कितने बढ़िया से कुक हो गए हैं। तो बस अब हम गैस का फ्लेम बंद कर देंगे और इसमें डाल देंगे थोड़ा सा कटा हुआ हरा धनिया और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब हम इनको ढक करके दो से तीन मिनट छोड़ देंगे ताकि हरा धनिया का फ्लेवर इसमें अच्छे से चला जाए। उसके बाद हम इसको सर्व करेंगे। तो गर्मा गर्म आप इसे रोटी, पराठा, पूरी या चावल के साथ सर्व करिए, सबके साथ ये बहुत डिलीशियस लगता है। तो फ्रेंड्स, potato chicken curry या फिर potato egg curry, कौन सी रेसिपी आपको पसंद आई कमेंट में लिखकर ज़रूर बताइएगा।